हेलो फ्रेंड्स, आज आप मेरे साथ 34 चेस्ट के लिए फोर टक्स ब्लाउज़ की कटिंग देखने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने नाप लिख रखा है, साथ में ये फैब्रिक है मेरे पास, ये ब्लाउज और इसके साथ में ये लाइनिंग है मेरे पास। तो इस नाप से मैं ये जो लेस लगी हुई थी इसे मैंने अलग कर लिया है, इसे हम stitching के वक्त लगा लेंगे। और ये नाप मैंने लिख रखा है, इस नाप से हमें अपने ब्लाउज़ की कटिंग करनी है। तो सबसे पहले हम काटेंगे लाइनिंग को, अस्तर को। तो ये अस्तर को मैंने डबल फोल्ड किया हुआ है। और यहाँ पर जितनी हमें लंबाई बनानी है, जैसे तेरह इंच बनानी है तो एक इंच हमें ज़्यादा रखना है, यानी कि ये ले लूँगी मैं चौदह इंच। उसके बाद आ जाते हैं हम शोल्डर पर, यानी कंधा। तो शोल्डर जो एग्जैक्ट है हमारा वो है साढ़े चौदह इंच, लेकिन यहाँ पर हमें एग्जैक्ट नहीं लेना है, पीछे नेक के अकॉर्डिंग हम इसे कम करेंगे। तो पीछे नेक हमारे पास दस इंच है, तो हम इसमें से लेस कर देंगे दो इंच, यानी कि शोल्डर हम दो इंच कम कर लेंगे। और यहाँ पर आर्म होल लेंगे हम छः इंच और ये इसको सीधा कर लेंगे। उसके बाद देखिए चेस्ट कितना है हमारा, हमारा चेस्ट है थर्टी फोर इंच। तो यहाँ पर हम थर्टी फोर का फोर्थ हिस्सा निकालेंगे, यानी साढ़े आठ इंच, और उसके बाद डेढ़ इंच यहाँ पर हम मार्जिन रखेंगे। अब यहाँ पर कमर के लिए मैं कोई शेप नहीं दे रही हूँ, यहाँ नीचे भी सेम नाप रहेगा। कमर और चेस्ट में अगर ज़्यादा फ़र्क नहीं होता तो हमें कुछ भी कटिंग नहीं देनी होती है, सिर्फ डार्ट से ही हमारा कवर हो जाएगा। और यहाँ पर डेढ़ इंच पर एक निशान लगाकर आर्म होल की गोलाई देनी है। तो यहाँ लाकर मिलाना है हमें। अब नेक की जो चौड़ाई है ये रख रही हूँ मैं ढाई इंच, और नीचे की साइड से मैंने इसे लिया है ढाई इंच। यहाँ पर नेक मैंने दस इंच नापा है, जैसे ये दस इंच है, लेकिन यहाँ पर डिज़ाइन के कारण हमें ये थोड़ा सा ज़्यादा लेना पड़ रहा है। तो ये चौकोर डिब्बा बनाने के बाद हम इसे मटका शेप देंगे। तो ये हमारा पीछे वाला हिस्सा कट हो जाएगा। इसी को रखकर हम आगे वाला हिस्सा कट करेंगे। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, ये यहाँ पर हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए एक सीधी लाइन कर लेनी है, यानी जो हुक पट्टी का मार्जिन है वो हमें बढ़ा लेना है। यहाँ से हम एग्जैक्ट रख लेंगे और उसके बाद हमें लंबाई बढ़ानी है एक इंच, यानी कि यहाँ पर हमने एक इंच इसको लंबाई में बढ़ा लिया है। तो ये हेल्थ के अकॉर्डिंग है, अगर हेल्थ ज़्यादा हो तो यहाँ पर हम ज़्यादा भी मार्जिन ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर ऊपर के साइड में देखिए मैंने हाफ इंच बढ़ा लिया है, यानी कि आर्म होल पर जो डाट आती है उसके कारण मैंने हाफ इंच ऊपर के साइड में इसे बढ़ाया है। अब यहाँ पर नेक की चौड़ाई हो जाएगी हमारी, तो ये मैंने निशान लगा दिया है और उसके बाद पीछे वाले हिस्से को हटा दिया है। अब जो आगे का गला था छः इंच, तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ साढ़े छः इंच, हाफ इंच मार्जिन के साथ में, और यहाँ पर राउंड शेप हमें देना है। अब देखिए इसमें से हमें बेल्ट अलग करना है, तो उसके लिए हम निशान लगाएंगे तेरह इंच पर। अब यहाँ क्योंकि ब्लाउज़ की लेंथ तेरह इंच ही है, यानी कि छोटा है ब्लाउज, तो उसके अकॉर्डिंग ही हमारा बेल्ट भी होगा। जो नीचे वाला बेल्ट है वो भी छोटा ही होगा। और यहाँ पर एक इंच तिकोना हिस्सा ले लेंगे हम बेल्ट का, और ये इस तरीके से तिरछा कर लेंगे इसको, तो ये हमारा बेल्ट निकल आएगा नीचे से। अब देखिए ये आर्म होल था पीछे के लिए, और ये जो हम काट रहे हैं हिस्सा आगे वाला, तो यहाँ पर हम इसे हाफ इंच गहराई और देंगे आर्म होल को। अब क्योंकि बीच में डाट आएगी तो ये बेल्ट हमारा बढ़ जाएगा, तो यहाँ पर हम इसे एक इंच कट कर लेंगे। अब देखिए डाट हमें किस तरीके से लगानी है। थर्टी फोर है हमारा चेस्ट, तो उसका दसवां हिस्सा है यानी कि तीन पॉइंट चार, यानी कि आप इसे साढ़े तीन मान सकते हैं। तो ये हुक पट्टी वाला मार्जिन छोड़कर हमें साढ़े तीन पर एक निशान लगाना है। ये हो जाएगी हमारी पहली और मेन डाट, और इसकी लंबाई मैं रख रही हूँ दो इंच। उसके जस्ट ऊपर एक इंच ऊपर हमें एक लाइन बनानी है सीधी, और ये दूसरी डाट हो जाएगी हमारी हुक पट्टी की तरफ से, और ये हो जाएगी हमारी ढाई इंच। यहाँ पर भी लगभग जो डेढ़ इंच का गैप है उसी गैप में तीसरा निशान लगाना है हमें, और जो हमने सीधी लाइन खींची थी उसे हम थोड़ा सा तिरछा ले जाएंगे नीचे की साइड से। और चौथी हो जाएगी आर्म होल पर चार इंच दूरी पर, और इसी गैप में हो जाएगी सवा डेढ़ इंच के बीच में, ये हो जाएगी हमारी चौथी डाट।
तो ये चारों डाट हो जाएगी हमारी और ये हो जाएगा हमारा बेल्ट। अब हमें लेनी है अपनी स्लीव। तो जो स्लीव की लेंथ है वो है दस इंच। तो यहाँ पर हम ले लेंगे एक इंच एक्स्ट्रा यानी कि ग्यारह इंच। और यहाँ ऊपर हम निशान लगाएंगे साढ़े तीन इंच पर। और ये मैंने सीधा कर लिया यहाँ पर। अब देखिए हमारी स्लीव की जो गोलाई है वो है दस इंच, तो उसका हाफ हो जाएगा ये पाँच इंच। और ये जो लाइन है यहाँ पर हमें दो इंच एक्स्ट्रा लेना है और ये डेढ़ इंच का मार्जिन हो जाएगा हमारा। और यहाँ से लाएंगे हम अपने स्लीव की गोलाई। और आगे के लिए ये इस तरीके से हम गहराई दे देंगे। अब इन अस्तर को रखकर हम अपना ब्लाउज वाला फैब्रिक कट कर लेंगे। तो यहाँ पर जब अस्तर रखकर आप ब्लाउज वाला फैब्रिक कट कर रहे हैं तो थोड़ा सा चारों तरफ से एक्स्ट्रा ही रखें, जिसे हम बाद में काट सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching.